नमस्कार आप देख रहे हैं दव बिहार टॉप मैं हूँ आदेश पुली बिहार में फर्जी तंत्र कितना हावी है यह आप दो अख़वारों परकते हैं चाहे सरकारी करमचारी हो सरकारी अधिकारी हो साइबर ठग हो सभी का बोलबाला है बिहार में आपकों मैं काज स्टोडी बताएंगे जिसमें फर्जी वारा करने के साथ ही फर्जी लोगों ने फर्जी वारा कर दिया आपको अटपटा लएगा सुनकी एक साइबर ठग के साथ ठगी हुआ और ठगी करने वाले भी ठगी ही थे और सहारा लिया उन्होंने सरकारी अधिकारी गया मामला है मुझफ़र पुर का जहां पर एक साइबर ठग जो की टेलिग्राम ग्रूप के माध्यम से पैसे की वसूली करता था उसे चार यू यू के अधिकारियों ने पकड़ा उससे वसूली की और बाद में मामला पता चला कि वो यू यू के चारो अधिकारी जो थे वो फरजी थे हालाकि सारे लोग पकड़े गए पैसे का लेंदेन हुआ और पुलिस जो है उसे पूर्शाज कर रही है मामला मुझफ़र पुर का है आपको पुरा कहानी बताते हैं अहियापुर थाने की पुलिस ने सनीवर को यू यू के चार फरजी अफसर को गिरफतार किया चारो सातिरों ने खुद को पटना के यू यू का अधिकारी बता अहियापुर के मेडिगल ओबर विरिज के पास सिवाई पट्टी के प्रेगंबर पुर्श सगहरी निवासी रवी कुमार को साइबर क्राइम में सम्वित बताकर गिरफतार किया उसे गारी में बैठाने के बाद बंधक बनाकर दर्वंगा और समस्तिपूर ले गए वसूली करने के बाद उसे सदर थाने के बीवी गंज मुर के पास मुक्त कर दिये चारों ने यू का फरजी अधिकारी बनकर सुक्रवार को रवी को मेडिकल ओवर बिज के पास बुलाया वहाँ यू का फरजी आई कार दिखाकर यूवक को फरजी धंग से गिरफतार किया उसकी गिरफतारी का मेमो भी तयार किया पाँच घंटे तक उसे गारी में बंदक बनाकर घुमाते रहें और दर्भांगा समस्ती पुड ले गए उसे मुक्त करने के लिए 49,000 उपए लिये गले से सोने की चेन और मुबाइल छिन लिया गारी में 10,000 का तेल भी बरवाया इसके बाद बीवी गंज मोल के पास उसे मुक्त कर दिया रभी अयापुर थाने में घटना की F.I.R. दर्ज कर आई एक कंप्लेन आया था कि परसों अयापुर थाना चित्रिस्तित SKMCH 4 के पास में एक व्यक्ति है रभी इनका घर सिवाई पट्टी में है इनको कुछ लोग के दौरा कॉल करके बुलाए गया और बोला गया कि रभी कभी एक बैक्राउंट रहा है उसकर मैं आपको बाद में बता हुआ बुलाए गया कि कुछ बैंक आकाउंट का पैसा वैसा लेना है तो यह जब गए वहाँ पर इसके में से चौक के पास में तो वहीं पर ही तीन लोग मौजूद थे एक कार्ड थी उसमें मौजूद थे और तीनों के दौरा इनको बिठाए गया बिठा करके लगवग दोड़ाई वज़े की बात है पर्दों और साथ गंट तक इनको लगातार घुमाए गया जिसमें समस्क्री वगरा भी गए दरवंगा भी गए और पूरा घुमाने के बाद में इनको फिर बीवी गंच सदर्थाना चितर में इनको छोड़ दिया गया इस पूरे डूरेशन में इनके साथ में यह बोला गया कि हम यो यू के आफिसर हैं इनको कुछ फेक आइडी वी वगरा थी इनके बसमें वह इन्हों ने दिखाई और बोला गया कि तुमनों साइबर क्रिमिनल हो साइबर कपराथ करते हो उसके लिए हमने तुमको अरेस्ट करने आए तो प्रॉपर इन्हों ने अरेस्ट मेमो उसका बनाया ताकि वह भी विश्वास में आ गया था कि हां यह साइबर कुलिस है अरेस्ट मेमो बनाया और प्रॉपर सीजर वगरा बनाया बना करके और उससे फिर छोडने के नाम पर पचास हजार रुपे लिए उसका चेन ले लिया और जो गाड़ी में तेल वगरा भी उन लोगों ने दस घ्यार तका डलवाया तो हम लोगों ने इसमें कान की कंभीरता को देखते हुए और फाइयर दर्ज करके अम लोगों ने चॉइस गंटे के अंदर तीनों लोगों के आरेस्टिंग किया जो तीनों मौ जो पता एसे चला कि जब उन्होंने पैसा लिया जवर्दाति अकाउंट में पैसा दलवाया इन्होंने गेमिंग एप सारी बैटिंग एप में पैसा डलवाया था रेडिन ना करके उसमें पैसा ठाल वाय थै तब लोगों अब बैसे तो पीडित खुद भी इस जो चैवर मामले में गाय घट के पूरा निवासी विनायक कुमार, बागा खाल निवासी अवनाव कुमार, और आई के मटियानी निवासी सुभम कुमार और अहियापुर के अथारा घट नाजिरपुर निवासी आदर्स कुमार को गिरफतार किया गया है। रवी है वो भी साइबर अपराद में सन्लिप्त है वो टेलिग्राम पर गुरुप बना कर ठगी करता है बेतिया के साइबर साथियों के गिरोव से जुड़ा है उसके संबंद में अलग से जान चल रही है रवी ने फरजी यूयू की अधिकारियों को रुपए देने के लिए अपने साथियों को कॉल किया इस तरह उसके साथियों ने 49,000 रुपए भेजे तब चारों साथियों ने रवी को मुबाइल को ले लिया और उसको मुबाइल से अलग-अलग खाते में रुपए अस्थानांतिक कर दिया चारों गिरफतार साथियों साइबर क्राइम के लिए छात्रों को जहासा देकर उनका बैंक खाता भाड़े पर लेते थे छात्रुती देने का जहासा देकर लिए गए खाते में साइबर क्राइम से ठगी की रासी मंगवाते थे तो ये मामला है बिहार में नजाने क्या क्या हो रहा है साइबर ठग भी बिहार में सुरक्षित नहीं उनके भी बाप जो है वो यहां घूंग रहे हैं अब देखिए रवी जो है वो टेलिग्राम से साइबर ठगी करता है और उसको इसी ठगी के लिए गिरफतार करने के लिए यो यू के चार फरजी अधिकारी आते हैं उसे गिड्नेप करते हैं उससे खाते में रासी मंगवाते और उसको छात्रों के द्वारा छात्रुति के नाम पर भाड़े पर बैंक ठाता लिया गया है उस पर पैसा जमा करवाते हैं और छोड़ देते हैं और सभी के सभी पकड़े भी जाते हैं तो नजाने बिहार में क्या-क्या चल रहा है Understanding Award फर्जी अधिकारी, CVAE के फर्दी अधिकारी, फर्जी DSP, फर्जी IPS, नजाने फर्जी कितने दरोगा, ED के भी फर्जी पकड़े जा चुके हैं यहां पर, तो साइवर ठगों को भी बच के रहने की जरूरत है, उन्हें मैं यह सलाद दूंगा कि वो भी जो है, किसी के चक्कर में ना आए, तो अजब लिला है बिहार में, और चारों लोग पकड़े गए हैं, मामले की जान चल रही हैं, तो फिलाल इस वीडियो में इतना आई, वीड लाइक सेर करें हमारी चैनल दो अब यहार टॉप को सब्सक्राइब जरूर कर लें, धन्यवाद